हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। Al-Hilal's kitchen में आप सबका स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं चटपटे से चने। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम चने रात को भिगो के रख दिए थे। अब हम उसे प्रेशर लगा के पका लेंगे और उसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। मैं नमक डालना यहाँ पे आपको दिखाना भूल गई थी। और इसे हम प्रेशर लगा लेंगे। देखिए यहाँ पे हमारे चने पक चुके हैं कुछ इस तरह से। चने के पानी को हमें फेंकना नहीं है, उसी पानी से हम चने को बनाएंगे। यहाँ पे मैंने सारे Ingredients को निकाल लिया है। चलिए तो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बर्तन ले लिया है, उसमें 1 कप जितना ऑयल डाल देंगे। ऑयल को थोड़ा सा हम गर्म कर लेंगे। गर्म हो जाने के बाद हम उसमें डालेंगे ½ कप जितना garlic paste और उसे अच्छी तरह से भून लेंगे। गार्लिक अच्छी तरह से भून जाने के बाद हम उसमें डालेंगे पीसी हुई खजूर। मैंने यहाँ पे 250 ग्राम जितना पीसा हुआ खजूर लिया है और उसे भी भून लेंगे। थोड़ी देर खजूर को भूनने के बाद हम उसमें डालेंगे 1 कप जितने इमली की चटनी और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो जाने के बाद हम उसमें डालेंगे 1/4 कप तिल, टेस्ट के हिसाब से नमक और 1 tbsp जितनी haldi powder डाल देंगे और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर डालेंगे 2 tbsp red chilli powder और फिर हम उसमें डालेंगे 1½ cup fry garlic और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो जाने के बाद हम थोड़ी देर के लिए उसे ऐसे ही भुनने देंगे। हमें उसे तब तक भुनना है जब तक कि हमारा ऑयल पूरी तरह से ऊपर ना आ जाए। देखिए कुछ इस तरह से हमारा ऑयल ऊपर आ जाएगा। अब हम उसमें chana डाल देंगे पानी के साथ। हम यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा पानी नहीं डालेंगे, इसी पानी से हम उसे पकाएंगे। फिर उसमें हम डालेंगे 1 cup tomato sauce और डालेंगे 2 tbsp sugar. Sugar डालने के बाद हम उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर हम उसे पकने के लिए रख देंगे। फिर देखिए ये हमारे चने रेडी हो चुके हैं यहाँ पे। चलिए तो अब हम उसे गार्निश करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल में चने निकाल लिए हैं। फिर उसमें मैं समोसा पत्ती को फ्राई करके उसमें वो ही डाल रही हूँ। फिर डालेंगे चॉप किए हुआ ऑनियन, थोड़े से Coriander एंड ऑनियन की स्लाइस डाल देंगे। यहाँ पे हमारे चटपटे से चने रेडी हो चुके हैं। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें।